हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप? I hope कि आप अपने घर में बहुत खुश होंगे, स्वस्थ होंगे। चलिए आइए हम शुरुआत करते हैं सीबीएसई क्लास नाइन्थ की हिस्ट्री जो बुक है उसके फर्स्ट चैप्टर के सेकंड वीडियो की। एक वीडियो हम बना चुके हैं जिसमें हमने देखा कि क्रांति से पहले ड्यूरिंग एटीन सेंचुरी फ्रांस की सामाजिक, राजनीतिक और आर्थिक स्थिति कैसी थी, लोगों ने क्यों क्रांति की, उसके पीछे क्या रीज़न था, किस तरह से उन्हें फिलोसफर्स ने मोटिवेट किया, थर्ड एस्टेट की क्या कंडीशन थी, रिसोर्सेज जो हैं उनका डिस्ट्रीब्यूशन कैसा था, ये सब चीज़ें हम उसमें देख चुके हैं। राजा की कैसी पॉलिसी थी, राजा पब्लिक वेलफेयर पे बिल्कुल ध्यान नहीं देता था, ये सब चीज़ हम देख चुके हैं। तो आज का हमारा टॉपिक है फ्रांसीसी क्रांति की शुरुआत, the outbreak of the revolution, French revolution 1789, यानी जो फ्रांसीसी क्रांति है उसकी शुरुआत को हम समझेंगे कि किस तरह से वन बाय वन वो क्रांति घटित होती है, उसमें क्या चेंजेस आते हैं सोसाइटी में। तो चलिए हम देखते हैं। सबसे पहले देखिए एस्टेट जनरल। एस्टेट जनरल क्या है? आपको ये ध्यान होगा कि राजा ने अमेरिका वार ऑफ इंडिपेंडेंस जो था उसमें तेरह जो राज्य थे उनकी मदद ब्रिटेन के खिलाफ की थी। तो राजा पे ऑलरेडी पहले से बहुत कर्जा था और दस अरब लिवरे और हो गया था। तो अब राजा को ज़रूरत थी नए टैक्स लगाने की, और आपको पता है कि टैक्स पेयर सिर्फ कॉमन पीपल थे, थर्ड एस्टेट्स। ओके, तो मैं आपको बताने जा रही हूँ कि जो एस्टेट जनरल है वो क्या है। एस्टेट जनरल एक प्रतिनिधि सभा है, यानी ये एक ऐसी संस्था है जिसमें तीनों एस्टेट्स जो हैं, एक पॉलिटिकल बॉडी है जिसमें तीनों एस्टेट्स जो हैं उनके प्रतिनिधि रिप्रेजेंटेटिव्स होते हैं, और राजा जो है वो इसकी सभा का आयोजन करता है, सभा बुलाता है, ये तय करता है राजा खुद कि बैठक कब बुलाई जानी है और कहाँ बुलाई जानी है, ये सब डिसाइड करने वाला राजा है। अब सवाल ये उठता है कि राजा सभा क्यों बुलाएगा? तो हाँ, जब भी राजा को नए टैक्स लगाने हों या कोई नया कानून पारित करना हो तो ये ज़रूरी था कि वो एस्टेट जनरल की सभा बुलाकर उससे मंजूरी ले। यानी यहाँ आप समझ गए होंगे कि ये किस तरह का सामाजिक ढांचा, राजनीतिक ढांचा बना हुआ था जिसमें जो समाज के तीनों वर्ग हैं उनके प्रतिनिधियों से मिलकर एक पॉलिटिकल बॉडी, एक राजनीतिक सभा बनी थी जिसे एस्टेट जनरल कहा गया। और राजा को समाज में कोई भी नया कर लगाने या कुछ भी रूल रेगुलेशंस बनाने के लिए सबसे पहले इस एस्टेट जनरल की सभा को बुलाना होता था, उसमें अपनी बात को रखना और वहाँ से मंजूरी दिलानी होती थी।
तो इसलिए एस्टेट जनरल जो है वो एक इम्पोर्टेंट संस्था है। दूसरी बात ये कि राजा ने पिछले कई वर्षों से इसको किनारे किया हुआ था, अपनी मर्जी से राजा डिसीजन लेता था, इसलिए पब्लिक बहुत ज़्यादा असंतुष्ट थी। और तीसरी चीज़ ये कि अब राजा को नए करों की ज़रूरत थी, इसलिए अब राजा बहुत ही जल्दी ये एस्टेट जनरल की सभा बुलाने वाला था, क्योंकि पब्लिक बहुत ज़्यादा असंतुष्ट थी, इसलिए राजा कुछ भी डिसीजन एस्टेट जनरल की सभा के आयोजन के बिना नहीं कर सकता था। तो यहाँ आपने दो चीज़ें समझी, एस्टेट जनरल क्या है और राजा को एस्टेट जनरल से ही नए करों को लागू करने की मंजूरी प्राप्त करनी होती थी। ओके, अब सवाल ये उठता है कि राजा ने लंबे समय से ये मीटिंग नहीं ली थी, तो राजा ने लास्ट ये एस्टेट जनरल की सभा कब हुई थी? तो 1614 में एस्टेट जनरल की सभा हुई थी, यानी बहुत वर्ष पहले। उसके बाद से राजा निरंकुश तरीके से शासन कर रहे हैं और तब से लेके पब्लिक बहुत दुखी है। क्यों? क्योंकि टैक्स केवल पब्लिक को ही पे करने पड़ते हैं। तो अब देखिए स्क्रीन पे आपको नजर आ रहा है 5 मई 1789 में राजा ने क्या किया? राजा ने करों के प्रस्ताव के अनुमोदन के लिए कि जो मैं टैक्स नहीं लगाने जा रहा हूँ उस पर मुझे एस्टेट जो जनरल है उसका अप्रूवल मिल जाए, वो उसे पास कर दे उस प्रपोजल को, इसके लिए उसने 5 मई 1789 को एस्टेट जनरल की सभा बुलाई। बहुत दिनों बाद। अब पपला जो पब्लिक है वो बहुत ज़्यादा उत्सुक थी, उसको ये था कि अब तक ये सभा नहीं बुलाई गई तो हमने जो अपनी प्लानिंग की है, जिस तरह के हमें राइट्स चाहिए, हम राजा से डिमांड करेंगे और अपने राइट्स के लिए स्ट्रगल करेंगे। ओके, तो वेन्यू क्या चूज़ किया गया? वेन्यू चूज़ किया गया वर्साई का महल, द पैलेस ऑफ वर्सेली। और वहाँ जो फर्स्ट और सेकंड और थर्ड एस्टेट्स हैं उनके मेंबर्स आए। फर्स्ट एस्टेट के 300 मेंबर्स, सेकंड के भी 300 और थर्ड, थर्ड जो है उसके थर्ड जो है उसके 600 जो रिप्रेजेंटेटिव है उनको इसमें शामिल किया गया। यानी क्योंकि थर्ड एस्टेट पब्लिक के बहुत बड़े पॉपुलेशन का हिस्सा है, यानी मैक्सिमम जो लोग हैं वो थर्ड एस्टेट में आते हैं, इसलिए उसको 600 उसके रिप्रेजेंटेटिव शामिल किए, बाकी के 300 एंड 300। ओके, तो देखिए लोग आए थे, लेकिन क्या इसमें सभी को परमिशन थी, सबका आना अलाउ था? ऐसा नहीं था। इसमें जो प्रोहिबिटेड ग्रुप्स थे कि जिनका आना डिनाई है, बिल्कुल नहीं आ सकते, ये वन मार्क्स का क्वेश्चन बन सकता है यहाँ। उसमें किसान थे यानी पीजेंट्स, आर्टिशंस एंड वीमेंस, इनका यहाँ आना मना था। तो इनकी प्रॉब्लम्स कैसे सॉल्व की गई? इनकी प्रॉब्लम्स को 40,000 लेटर्स के माध्यम से वो जो रिप्रेजेंटेटिव आए थे वो अपने साथ लेके आए थे ताकि वो मीटिंग में डिस्कस कर सकें।
ओके, अब क्या था एस्टेट जनरल का नियम समझिए। एस्टेट जो जनरल है उसकी मीटिंग का एक नियम बना रखा था कि सब एक मत देंगे। एक मत मतलब तीन एस्टेट हैं, पहला, दूसरा और तीसरा। तीनों एस्टेट कलेक्टिवली, चाहे मेंबर कितने भी आए हों, लेकिन कलेक्टिवली एक वोट कास्ट करेंगे, एक वोट देंगे। राजा ने जो भी प्रस्ताव रखा है उस पर एक वोट देंगे, उसके पक्ष में सहमत हैं कि नहीं है या अन्य कुछ। ओके, तो इस बार भी राजा ने वही प्रैक्टिस कंटिन्यू की कि ओके सब जो एस्टेट्स हैं ओनली वन वोट के लिए वो हकदार हैं, लेकिन इस बार पब्लिक अवेयर हो चुकी थी। आपने ध्यान दिया होगा, मैंने पिछले वीडियो में बताया था कि इस बार जो एजुकेटेड मिडिल क्लास था, शिक्षित मध्यम वर्ग, एक नए वर्ग का उदय हुआ था मिडिल क्लास, जो मध्यम वर्ग था उसने इस क्रांति की रिस्पॉन्सिबिलिटी ली थी। वो पूरे प्लानिंग के साथ आए थे। उन्होंने इस बार डिमांड की कि हर किसी व्यक्ति को एक वोट का राइट होना चाहिए, एक वोट, यानी प्रत्येक व्यक्ति को एक वोट डालने का अधिकार होना चाहिए, मताधिकार सभी को होना चाहिए। अच्छा, ये जो थॉट था ये उन्हें कहाँ से देखने को मिला? ये उन्हें रूसो की जो बुक है, रूसो की द सोशल कॉन्ट्रैक्ट, उस बुक से उन्हें ये मोटिवेशन मिला कि जो हमारी गवर्नमेंट है उसको चूज करने में हमें पब्लिक को, सभी पब्लिक के सभी जो लोग हैं उनको राइट टू वोट मिलना ही चाहिए। तो क्या किया, जो पब्लिक है यानी जो थर्ड एस्टेट है उसने राजा के सामने अपनी ये बात रखी, प्रस्तुत की, बट राजा ने इसे रिफ्यूज़ कर दिया, रिजेक्ट कर दिया। तो थर्ड एस्टेट जो बहुत गुस्से में थी, अपना विरोध दिखाते हुए वॉकआउट कर गई, असेंबली से बाहर चली गई कि नहीं, हम ऐसी एस्टेट जनरल की मीटिंग में पार्टिसिपेट ही नहीं करेंगे जहां हमारी बात नहीं सुनी जाए। तो इस तरह से मीटिंग शुरू होने से पहले ही थर्ड एस्टेट के लोग वॉकआउट करके वहां से असेंबली से निकल गए। अब देखिए क्या होता है। अब नेक्स्ट जो डेट है वो भी बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, 20 जून सत्रह सौ नवासी। इस दिन क्या हुआ, सब लोग जो है वो टेनिस कोर्ट पर इकट्ठा हो गए, यानी वर्साई का जो इंडोर स्टेडियम है वहाँ ये जो लोग हैं थर्ड एस्टेट के, ये वहाँ इकट्ठा हो गए इंडोर टेनिस कोर्ट में, और वहाँ ये थर्ड एस्टेट ने खुद को नेशनल असेंबली डिक्लेयर किया। नेशनल असेंबली की जो थर्ड एस्टेट है वही राष्ट्रीय सभा है। और जब तक उन्होंने एक ओथ ली, उन्होंने एक शपथ ली, क्या शपथ ली कि जब तक राजा की पावर को कंट्रोल करने वाला, राजा की पावर को कंट्रोल करने वाला कॉन्स्टिट्यूशन नहीं बना लिया जाता, तब तक ये नेशनल असेंबली भंग नहीं होगी। तो इस प्रकार जब तक कॉन्स्टिट्यूशन नहीं बनता तब तक नेशनल असेंबली यानी थर्ड एस्टेट ही देश के लिए डिसीजन लेगी और तब तक ये भंग नहीं की जाएगी। ओके, अब इस क्रांति के लीडर्स कौन थे? ये वन मार्क्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बनते हैं।
इस क्रांति के लीडर थे मिरावियो एंड आबेसिए। और आपको जान के ये हैरानी होगी कि मिरावियो एक कुलीन परिवार से थे, नोबल फैमिली से, जबकि जो आबेसिए थे वो एक प्रीस्ट थे, यानी वो क्लर्जी जो हैं उनकी ग्रुप से थे। ओके। और इन्होंने भी कॉमन पीपल यानी थर्ड स्टेट का साथ दिया, इवन इन्होंने लीड की लीड किया रिवोल्यूशन को। और ये जो मिरावियो थे ये अगेंस्ट द बर्थ राइट्स थे, हमेशा से ऐसे समाज के विरोधी थे जिसमें कुछ ग्रुप्स को स्पेशल राइट्स मिले हों और अनइक्वल सोसाइटी हो, उसका इन्होंने हमेशा विरोध किया। आबेसी ने भी अपने जो इफेक्टिव जो थॉट्स थे, क्रांतिकारी जो विचार थे, वो उन्होंने एक पैम्फलेट पब्लिश की, तीसरा स्टेट क्या है, what is the third state, उसमें उन्होंने अपने व्यूज़ रखे जिन्होंने लोगों को बहुत मोटिवेट किया, लोग उनसे जुड़ते चले गए। तो ये आपको चित्र दिखाई दे रहा है जहाँ लोग टेनिस कोर्ट में इकट्ठा हैं, आक्रोशित हैं, गुस्से में हैं और देखिए सभी लोग अपना हाथ फैलाए हुए हैं, किसी के हाथ में पत्र हैं जो वो लेके आए थे उसमें अपना रिप्रेजेंट करने के लिए। और देखिए ये लोग ओथ ले रहे हैं, शपथ ले रहे हैं कि यस, जब तक हम राजा की पावर को कंट्रोल करने वाला कॉन्स्टिट्यूशन नहीं बना देते तब तक हम ये नेशनल असेंबली, कॉमन पीपल जो थर्ड स्टेट है वही नेशनल असेंबली रहेगा और उसे भंग नहीं किया जाएगा। यानी अब से जो सारी पावर है वो थर्ड स्टेट यानी कॉमन पीपल के हाथों में होगी। ओके, अब देखिए कि जब नेशनल असेंबली कॉन्स्टिट्यूशन मेकिंग में लगी हुई थी उस टाइम फ्रांस की कंडीशन क्या थी। पूरा फ्रांस उबल रहा था, गुस्से में था। रीज़न क्या है? रीज़न ये है कि क्रॉप फेलियर हो चुकी थी सीवियर विंटर के कारण, बहुत उनकी फसल जो है उसका उत्पादन बहुत कम हुआ था। जब किसी भी चीज़ का मार्केट में उत्पादन कम होगा, मार्केट में वो कम होगी तो उसकी प्राइस हमेशा बढ़ जाएंगी, कीमतें उसकी बढ़ गई। किसकी? ब्रेड की, पाव रोटी की कीमतें आसमान छूने लगी। और इनका फ़ायदा उठाया जो बेकरी ओनर्स हैं, बेकर्स हैं, उन्होंने उन्होंने जमाखोरी करना शुरू किया। मतलब जितने भी इस तरह के पाव रोटी और खाद्य सामग्री थी उसको इकट्ठा करना शुरू किया और धीरे धीरे सिचुएशन का लाभ उठाया। मतलब थोड़ा थोड़ा करके वो सामान निकालने लगे ताकि उसकी कीमतें और बढ़ जाएं और वो और मुनाफा कमा सके। इस बात पे फ्रांस की पब्लिक को बहुत गुस्सा था क्योंकि भोजन सबकी प्राथमिकता है, प्राथमिक आवश्यकता है, वो पूरा होना ज़रूरी है। तो देखिए जो फ्रांस की जो महिलाएं हैं वो बहुत ज़्यादा गुस्से में थी क्योंकि उन्होंने देखा कि जब वो सुबह से शाम तक एक लंबी लाइन बना के खड़ी हैं और शॉप में उनको दिखाई दे रहा है कि ब्रेड पड़ी हुई है, लेकिन फिर भी उनका टर्न आने से पहले ही वो शॉप बंद हो जाती है, जबकि उसमें फूड ग्रेन्स, उसमें अनाज, उसमें ब्रेड वगैरह सब चीज़ें पड़ी हैं। यानी जो बेकर्स हैं, यानी इस तरह के दुकानदार जो हैं, जो इस तरह की सामग्री बेच रहे हैं, वो इस चीज़ का फ़ायदा उठा रहे हैं। तो जो महिलाएँ थी उनको बहुत ज़्यादा गुस्सा था। उन्होंने क्या किया, उन्होंने दुकानों पे अटैक कर दिया, धावा बोल दिया। Women stormed into the shops और ये सिचुएशन वर्स्ट होती जा रही थी, होती जा रही थी। अब क्या किया, राजा जो है वो भी टेंशन में आ गया और उसने अपनी ट्रुप्स को ऑर्डर दे दिया कि वो सारी पेरिस में आ जाएँ ताकि राजा अपनी सेफ्टी कर सके। तो इस तरह से राजा भी सिचुएशन को भांप रहा था कि सिचुएशन ज़्यादा अच्छी नहीं है। अब देखिए सबसे इम्पॉर्टेंट डेट इस चैप्टर की आ गई है, फोर्टीन्थ जुलाई, फोर्टीन्थ जुलाई 1789। ये डेट इंपॉर्टेंट है क्योंकि इस दिन फ्रांस का स्वतंत्रता दिवस मनाया जाता है। इस डेट को फ्रांस का इंडिपेंडेंस डे माना जाता है। रीज़न क्यों माना जाता है? क्योंकि इस दिन जो बास्तिल का किला है उसका डिक्लाइन हो गया था। बास्तिल जो है उसका किला जो था उसका डिक्लाइन हो गया, उसको डिस्ट्रॉय कर दिया गया रिवोल्यूशनरीज द्वारा। तो ये बास्तिल क्यों ऐसा, इस बास्तिल के पतन के साथ ही फ्रांसीसी जो लोग हैं वो आज़ादी का दिवस मनाते हैं अपना, क्योंकि बास्तिल का जो किला है वो राजा की निरंकुशता, उसकी ऑटोक्रेसी का प्रतीक था। तो बास्तिल के किले को समाप्त करते ही, उसका उस पर हमला करके उसको नष्ट करते ही लोगों को लगने लगा कि यस, अब हमने राजा की पावर को लगभग कंट्रोल कर लिया है। तो बास्तिल का जो किला है, जो उसकी ऑटोक्रेसी का, उसकी निरंकुशता का एक प्रतीक माना जाता था, लोगों ने उसको नष्ट कर दिया और उसी दिन से, उसी दिन को 14 जुलाई को जो फ्रांस है उसका स्वतंत्रता दिवस मनाया जाता है, माना जाता है। अब देखिए कंट्री साइड में क्या हो रहा था, रूरल एरियाज में वहाँ एक रूमर फैला हुआ था कि जो लैंडलॉर्ड्स हैं उन्होंने अपने हायर बैंड्स बुलाए हैं, भाड़े के लठैत, और वो लोगों की जो पकी पकाई फसल है उसे नष्ट कर देना चाहते हैं। जबकि ऐसा कुछ नहीं था, ये रूमर था। लेकिन क्या हुआ, इस रूमर से जो लोग थे वो लोग बहुत गुस्से में हो गए, किसान बहुत डर गए और उन्होंने अपने जो पिचफॉक्स हैं, कुदाल आदि, उनसे जो ग्रामीण किले हैं उन पर अटैक कर दिया और वहाँ जो भी उनके लगान संबंधी डॉक्यूमेंट्स थे उनको जला दिया और जो अनाज के भंडार थे उन्हें लूट लिया। क्यों? क्योंकि आपको पता है अभी अनाज की कमी चल रही थी, बेकरी वाले जो हैं वो पूरी कालाबाजारी कर रहे थे, लोग भूखे मर रहे थे, लोग बहुत ही असंतुष्ट थे। तो ग्रामीण क्षेत्रों में लोग, लोग जो थे वो ज़्यादा भयभीत हो चुके थे, उन्हें डर था कि उनकी जो फसल है उसे कोई नष्ट ना कर दे और इसलिए उन्होंने क्या किया, उन्होंने हमले किए ग्रामीण क्षेत्र में जो लैंडलॉर्ड्स के जो छोटे छोटे किले थे उन पर हमले किए और अनाज को लूट लिया। साथ ही साथ अपने जो डॉक्यूमेंट्स थे लगान संबंधित उनको डिस्ट्रॉय कर दिया, जला दिया। अब क्रांति जो है वो बढ़ती जा रही है, राजा भी थोड़ा फेयरफुल हो गया है, कुलीन वर्ग, पादरी वर्ग सभी थोड़ा सा डरने लगे हैं।
वो चिंतित हो गई कि अब क्या होगा। तो अब बारी आई है कुलीन वर्ग की, जो हमारे नोबल्स हैं फ्रांस के, वो भी डरने लगे, वो भी सिचुएशन को भांप गए और वो जो नेबरिंग कंट्रीज़ हैं वहाँ माइग्रेट कर गए, वहाँ जाके उन्होंने शरण ली, ठीक है, अपनी जान बचाने के लिए कि ताकि उन पर कोई खतरा ना हो। ओके, अब जब नोबल्स चले गए, क्योंकि राजा के सपोर्टिव तो क्लर्जी और नोबल्स ही थे, नोबल्स चले गए तो और क्रांति बहुत बढ़ रही है, तो जो राजा था वो भी धीरे धीरे घबराने लगा। तो अब क्या किया, एट लास्ट जो लुई सिक्सटीन्थ है उसने नेशनल असेंबली को मान्यता दे दी, उसको रिकॉग्निशन दे दी कि ओके मैं एक्सेप्ट करता हूँ कि थर्ड एस्टेट ही नेशनल असेंबली होगी और वही देश के लिए डिसीजन लेगी। और दूसरी चीज़, जो राजा है उसने अब ये मान लिया कि उसके ऊपर, यानी उसकी अब मनमर्जी नहीं चलेगी, उसके ऊपर संविधान रहेगा, मतलब अब वो कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंग शासन करेगा, उसकी पावर को चेक करने के लिए कॉन्स्टिट्यूशन होगा। अब राजा पहले के जैसे शासन नहीं करेगा। इन बातों पर राजा ने अपनी स्वीकृति दे दी कि मैं नेशनल असेंबली को मान्यता देता हूँ और अब मैं कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंग शासन करूँगा। ओके, अब तीसरा देखिए, हमने कुलीन वर्ग देख लिया, राजा को देख लिया, अब हम देखते हैं जो पादरी वर्ग थे, जो क्लर्जी ग्रुप था, उसका क्या रिएक्शन हुआ। क्लर्जी ग्रुप भी बहुत डर गया और डरने के बाद उसने भी कहा कि ओके, हम अपने स्पेशल राइट्स छोड़ते हैं, जो प्रिविलेजेस हमें मिले हैं, जो बर्थ राइट्स मिले हैं, हम उन्हें छोड़ते हैं अपनी मर्जी से। जो रिलीजियस टैक्सेस वो लगाने का राइट रखते थे उसको भी एबॉलिश कर दिया गया, जो तीर्थ कर था उसको भी एबॉलिश कर दिया। इसी के साथ साथ चर्च के पास बहुत ज़्यादा ज़मीन थी, उस ज़मीन को सीज कर दिया गया, उस ज़मीन को ले लिया गया और उसकी जो संपत्ति थी, कम से कम बीस अरब लिवरे की संपत्ति थी, वो भी उसे ले ली गई। तो इस प्रकार जो पादरी वर्ग है उसने भी अपनी मर्जी से इस सिचुएशन देखते हुए अपने सारे राइट्स छोड़ दिए, कर वसूल करने का अधिकार छोड़ दिया और उसकी प्रॉपर्टी को नेशनल असेंबली ने जब्त कर लिया और लगभग उसे बीस अरब लिवरे जो है वो संपत्ति प्राप्त हुई। तो देखिए अब 4 अगस्त 1789 को असेंबली ने क्या किया। असेंबली ने ऐसी गवर्नमेंट, कैसी गवर्नमेंट जिसे सामंती व्यवस्था कहा है, फ्यूडल सिस्टम, सामंती व्यवस्था, ये ऐसी व्यवस्था है जो केवल और केवल टैक्स पे करती है, यानी टैक्स इम्पोज करती है, लगाती है। ऐसी गवर्नमेंट में पब्लिक के केवल कर्तव्य हैं, उन्हें कोई अधिकार नहीं है और वो जनता पर टैक्सेस या किसी भी तरह के बंधन लगाती है। यानी इस तरह की गवर्नमेंट जो फ्यूडल सिस्टम पर बेस्ड है, जो ऑब्लिगेशन और टैक्सेस ही लागू करती है, जो पब्लिक को कोई राइट नहीं देती, ऐसी गवर्नमेंट को एबॉलिश कर दिया गया नेशनल असेंबली के द्वारा 4 अगस्त 1789 को। तो इस प्रकार ये क्रांति जो है ये कंप्लीट होती है। तो आप इसको एक समरी में देखिए कि रियल सिचुएशन क्या हुई। सिचुएशन ये थी कि राजा के ऊपर कर्ज बहुत चढ़ा हुआ था और समाज के जो मनी लेंडर्स थे, जो ऐसे वर्ग जिन्होंने राजा को पैसा दिया था, वो पैसे की डिमांड कर रहे थे। राजा को भी अपनी शान शौकत बनाए रखने के लिए पैसे की खूब ज़रूरत थी। तो ऐसी सिचुएशन चलते चलते अब राजा को पैसा कहाँ से मिलेगा? राजा को पैसा मिलेगा टैक्सेस से। और टैक्स पेयर कौन है? केवल थर्ड एस्टेट है। और टैक्स कैसे लागू कर सकते हैं? टैक्स केवल थर्ड एस्टेट की सभा एस्टेट जनरल की सभा बुलाकर उस सभा में मंजूरी लेकर, अप्रूवल लेकर ही लागू किया जा सकता है। तो राजा ने एस्टेट जनरल की सभा बुलाई ताकि वो टैक्सों की बात रख सके। और ऐसी सिचुएशन में इस बार जो थर्ड एस्टेट है वो पूरा अवेयर होके आया था। जब थर्ड एस्टेट की सभा बुलाई गई आ, मतलब एस्टेट जनरल की सभा बुलाई गई तो थर्ड एस्टेट ने डिमांड की कि अब प्रत्येक व्यक्ति को वोट का अधिकार होना चाहिए। लेकिन राजा ने इसे रिफ्यूज़ कर दिया और रिफ्यूज़ कर दिया तो ये जो कॉमन पीपल हैं, जो थर्ड स्टेट है, ये उसी वर्साय के टेनिस कोर्ट में चले गए। वहाँ उन्होंने ओथ ली कि हम देश की नेशनल असेंबली हैं, हम देश के लिए कॉन्स्टिट्यूशन बनाएँगे और जब तक कि वो कॉन्स्टिट्यूशन नहीं बन जाता थर्ड एस्टेट ही नेशनल असेंबली रहेगा। और उसके बाद इसी समय जब वो नेशनल असेंबली कॉन्स्टिट्यूशन बनाने में लगे हुई थी, तभी पूरा फ्रांस आंदोलित हो गया। खराब जो मौसम है, यानी सीवियर जो विंटर है, उसके चलते फसल नष्ट हो गई, उत्पादन कम हुआ, कीमतें बढ़ गई और लोगों ने कालाबाजारी करनी शुरू कर दी, बेकरी मालिकों ने। इससे पब्लिक और गुस्सा हो गई। साथ ही साथ लोगों में ये रूमर फैला कि जो ग्रामीण क्षेत्र हैं उनमें ज़मींदार वगैरह उनकी फसल नष्ट करने के लिए भाड़े के लठैत बुला रहे हैं। तो इसलिए लोगों ने क्या किया, ग्रामीण क्षेत्रों में जो किले हैं उन पर अटैक किया और अपने जो भी ड्यूज़ के पेपर्स थे, अपने जो दस्तावेज थे लगान संबंधी, उनको जलाया, उनको नष्ट किया। और इस तरह से जो लोग थे वो रिवोल्यूशनरी यानी और भड़कते भड़कते जा रहे थे। उनका विद्रोह और बड़े पैमाने पे फैल रहा था। राजा ने डर के मारे पेरिस में सेना बुला ली थी और जो कुलीन है वो छोड़ के पड़ोसी देशों में भाग गए थे। राजा ने भी अप्रूवल दे दिया कि ओके, नेशनल असेंबली को मैं मान्यता देता हूँ। जब बास्तिल के किले का पतन हुआ उसके बाद राजा भी डर गया और पादरी वर्ग ने भी ओके अपने सारे राइट्स प्रिविलेजेस छोड़ दिए कि हमें कोई राइट्स नहीं चाहिए, हम कोई टैक्स वसूल नहीं करेंगे। तो इस तरह से फाइनली 4 अगस्त 1789 को ये जो इस तरह की जो गवर्नमेंट है इसको एबॉलिश कर दिया गया। तो I hope कि आपको ये वीडियो अच्छे से समझ आया होगा। अगर स्टूडेंट्स आपको ये नहीं समझ आया तो आप इसको एक बार फिर देख सकते हैं, आप इसको बार बार देख सकते हैं और इसको नोट डाउन कर सकते हैं। इस पूरे वीडियो में वन मार्क्स के बहुत सारे क्वेश्चंस बनते हैं। Thank you for watching. मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो के साथ।